हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका CIVILS EDUCATION में। इस वीडियो को वैसे कल रिकॉर्ड किया था, बट बैकग्राउंड नॉइज़ बहुत ज़्यादा थी, डिस्टर्बेंस बहुत ज़्यादा था, इस वजह से दोबारा रिकॉर्ड कर रहा हूँ, माफ़ कीजिएगा। इसके पहले वीडियो में हम लोगों ने राष्ट्रपति के सामान्य परिचय के बारे में सीखा था, संवैधानिक स्थिति के बारे में सीखा था, ओथ वगैरह, इम्पीचमेंट वगैरह ये सब देखा था। ठीक है, इस वीडियो में हम लोग देखेंगे राष्ट्रपति की शक्तियाँ, कौन-कौन सी शक्तियाँ होती हैं, इनको एक एक करके देख लेते हैं। जैसे एग्जीक्यूटिव पावर, लेजिस्लेटिव पावर, न्यायिक शक्तियाँ, वित्तीय शक्तियाँ, डिप्लोमेटिक पावर्स, सैन्य शक्तियाँ और आपातकालीन शक्तियों से संबंधित जो प्रोविज़न है, संवैधानिक प्रोविज़न है राष्ट्रपति के लिए, इनको एक एक करके समझ लेते हैं। ठीक है, चलिए पहले शुरू करते हैं कार्यकारी शक्ति यानी एग्जीक्यूटिव पावर। देखिए, यूनियन लेवल पर, संघ स्तर पर जो भी संवैधानिक पोस्टें हैं, इनकी नियुक्ति का जो काम होता है, ये सब नियुक्तियाँ राष्ट्रपति की एग्जीक्यूटिव पावर के अंतर्गत आती हैं। देखिए, एक चीज़ जानिए, संघ स्तर पर जितने भी कार्यकारी मामले हो रहे हैं, एग्जीक्यूटिव मैटर्स हो रहे हैं, ये प्रेसिडेंट के नाम पर होते हैं। अपॉइंटमेंट में आप अटॉर्नी जनरल की नियुक्ति देख सकते हैं, ई जी आई जिसे बोलते हैं, attorney general of India. C A G की नियुक्ति जो होती है वो भी कार्यकारी शक्तियों में आती है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर और इनकी हेल्प के लिए ये जो दो इलेक्शन कमिश्नर होते हैं। इलेक्शन कमीशन कितनी मेंबर बॉडी होती है? तीन मेंबर बॉडी होती है ना, तो इन सभी की नियुक्ति कार्यकारी शक्ति के अंतर्गत आती है राष्ट्रपति की। यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन के अध्यक्ष हों या फिर उनके मेंबर हों, इनकी भी नियुक्ति कार्यकारी शक्ति के अंतर्गत आती है। गवर्नर की नियुक्ति हो या फिर फाइनेंस कमीशन के अध्यक्ष और सदस्य की नियुक्ति हो। फाइनेंस कमीशन किस आर्टिकल में, जल्दी से बताइए, आर्टिकल 280। इसके अलावा ये जो कमीशन है ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, national commission for schedule caste, national commission for schedule tribe और national commission for OBC other backward classes, इन सभी की नियुक्ति भी राष्ट्रपति की कार्यकारी शक्ति के अंतर्गत आती है। किस आर्टिकल में है जल्दी से बताइए, national commission for, national commission for schedule caste 338 में है ना, और शेड्यूल ट्राइब वाला आर्टिकल कौन सा है, 338 ए है ना, और नेशनल कमीशन फॉर ओबीसी ये 338 बी में है, यही है ना। इन सभी के अलावा इंटर स्टेट काउंसिल यानी अंतर्राज्यीय परिषद हो या फिर यूनियन टेरिटरी के प्रशासक हो, एडमिनिस्ट्रेटर हो, इन सभी की नियुक्ति राष्ट्रपति की कार्यकारी शक्ति के अंतर्गत आती है। इंटर स्टेट काउंसिल एक कौन से आर्टिकल में, 263, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, बहुत क्वेश्चन पूछा जाता है मैचिंग में। प्रेसिडेंट सरकार से किसी भी तरीके की प्रशासनिक जानकारी मांग सकता है, यह भी उसकी कार्यकारी शक्ति है। किसी भी क्षेत्र को अनुसूचित क्षेत्र घोषित कर सकता है, ये भी उसकी एग्जीक्यूटिव पावर है। इतना क्लियर है। अब इसके अलावा हम लोग सीखते हैं लेजिस्लेटिव पावर और फाइनेंशियल पावर, विधायी शक्तियाँ और वित्तीय शक्तियाँ। विधायन से संबंधित जो पावर्स होंगी, लेजिस्लेशन से संबंधित जो पावर्स होंगी वो विधायी शक्तियाँ हो जाएंगी। जैसे सत्र को बुलाना हुआ, सेशन को बुलाना हुआ, सत्र का अवसान करना हुआ, लोकसभा को भंग करना हुआ, संयुक्त अधिवेशन को समन करना हुआ। लोकसभा और राज्यसभा में जब गतिरोध उत्पन्न होता है तो जॉइंट सेशन बुलाया जाता है। किस आर्टिकल में जल्दी से बताइए, जॉइंट सेशन 108 में है ना, वेरीफाई करके बताना।
और साथ में ये भी ध्यान रखना कि जॉइंट सेशन को समन करते हैं राष्ट्रपति, अध्यक्षता नहीं करते हैं, अध्यक्षता लोकसभा के स्पीकर करते हैं, ये ध्यान देना। अध्यक्षता स्पीकर के द्वारा होती है और समन यानी बुलाते कौन है? प्रेसिडेंट साहब बुलाते हैं। आम चुनाव के बाद जो संसद का पहला सेशन होता है, पहला सत्र होता है, इसको भी संबोधित करते हैं राष्ट्रपति, ये भी उनकी विधायी शक्ति है। दो सदस्यों को नॉमिनेट किया जाता है लोकसभा में राष्ट्रपति के द्वारा और राज्यसभा में बारह मेंबर्स को नॉमिनेट किया जाता है राष्ट्रपति के द्वारा। ये भी सभी विधायी शक्तियों के अंतर्गत आती हैं। ऑर्डिनेंस यानी अध्यादेश जारी करने की शक्ति विधायी शक्ति है। आर्टिकल बताइए जल्दी से। आर्टिकल 123 के अंतर्गत ऑर्डिनेंस जारी करने की शक्ति दी है संविधान ने राष्ट्रपति को। क्लियर है? आपने एक शब्द पढ़ा होगा POLITY में, डेलीगेशन। डेलीगेशन समझ रहे हैं? डेलीगेटिव पावर अभी हम लोग सीखते हैं, पहले डेलीगेशन समझ लेते हैं। डेलीगेशन का मतलब होता है पावर को ट्रांसफ़र करना। डेलीगेशन का मतलब होता है जब ए पे बहुत ज़्यादा काम का बोझ होता है तो वो कुछ काम बी को सौंप देता है। लेकिन आपको यहाँ पे ये ध्यान रखना है कि ए ने जो काम सौंपा है बी को, तो साथ में कुछ पावर्स को भी सौंपेगा, कुछ शक्तियों को भी सौंपेगा ताकि बी काम कर सके। लेकिन अंतिम रिस्पॉन्सिबिलिटी जो होती है, अंतिम उत्तरदायी जो होता है, वो ए का ही रहेगा। ठीक है? उसी तरीके से प्रेसिडेंट साहब ने भी अपने काम डेलीगेट किए हुए हैं। जैसे सी ए जी साहब प्रेसिडेंट साहब का काम कर रहे हैं, यूपीएससी के चेयरमैन प्रेसिडेंट साहब का काम कर रहे हैं, फाइनेंस कमीशन प्रेसिडेंट का काम हो रहा है। इसी तरीके से तमाम काम डेलीगेशन पे होते हैं। तो सी ए जी काम किसका कर रहे हैं? प्रेसिडेंट साहब का। तो ये रिपोर्ट किसको सौंपेंगे? प्रेसिडेंट साहब को। इतना क्लियर है? इसके बाद ही प्रेसिडेंट साहब जो इनको रिपोर्ट मिली है सी ए जी के द्वारा, ये फिर संसद में सामने पेश करेंगे। ठीक है, संसद के पटल पर रखेंगे। इसी तरह यूपीएससी के जो अध्यक्ष हैं ये अपनी रिपोर्ट किसको सौंपेंगे? प्रेसिडेंट साहब को। फिर ये रिपोर्ट संसद में जाएगी प्रेसिडेंट के द्वारा। इसी तरीके से फाइनेंस कमीशन की रिपोर्ट कहाँ पे सौंपी जाएगी? प्रेसिडेंट साहब को। फिर ये संसद में जाएगी। इस तरीके से काम चलता है। तो ये क्वेश्चन पूछा जाता है ना कि सीएजी अपनी रिपोर्ट किसको सौंपता है, तो ऑप्शन में मिल जाता है आपको, संसद मिल जाता है, प्रेसिडेंट मिल जाता है। तो संसद नहीं मानना है, प्रेसिडेंट मानना है। ये जो डेलीगेटिव लेजिस्लेशन होता है इसको हम लोग कभी और समझेंगे ठीक से, ठीक है, अलग टॉपिक में। अभी बस यहाँ पे इतना ही समझिए कि काम को सौंपा जाता है दूसरे व्यक्ति को और अंतिम रिस्पॉन्सिबिलिटी उसकी होती है जिसने काम सौंपा हुआ होता है। मनी बिल, धन विधेयक। धन विधेयक को पेश करने से पहले पूर्व सिफारिश की ज़रूरत होती है राष्ट्रपति की, ये उनकी वित्तीय शक्ति है। आकस्मिकता निधि पर नियंत्रण यानी contingency fund of India, CFI पढ़ते हो ना, ये भी उनकी विधायी शक्ति है।
फाइनेंस कमीशन की नियुक्ति हर पाँच साल पे होती है। किसके द्वारा की जाती है? प्रेसिडेंट के द्वारा। तो इनकी कौन सी शक्ति हुई? विधायी शक्ति। समझ आया? चलिए, सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट के जजेस की नियुक्ति प्रेसिडेंट के द्वारा न्यायिक शक्ति है। सुप्रीम कोर्ट से सलाह ले सकता है प्रेसिडेंट, न्यायिक शक्ति है। लेकिन सुप्रीम कोर्ट की ये सलाह मानने के लिए प्रेसिडेंट बाध्य नहीं है। क्लियर है? आर्टिकल 72 क्षमादान की शक्ति हम लोग पढ़ते रहते हैं। पूरी तरीके से दोष मुक्त भी कर सकता है प्रेसिडेंट और सज़ा की प्रकृति को भी बदल सकता है। अगर आपको फांसी की सज़ा है तो उसको आजीवन कारावास में बदला जा सकता है। अगर आजीवन कारावास की सज़ा है आपको तो उसको कम वर्षों के लिए भी सज़ा में कन्वर्ट किया जा सकता है। ठीक है, यहाँ पे ये जो पूरी तरीके से दोष मुक्त लिखा है ये सिर्फ प्रेसिडेंट के पास है। क्षमादान कह सकती हैं तो गवर्नर के पास भी होती हैं, लेकिन गवर्नर पूरी तरीके से दोष मुक्त नहीं कर सकता है। क्लियर है? डिप्लोमेटिक पावर क्या होती है? अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो भारत को रिप्रेजेंट करता है कौन करता है? प्रेसिडेंट साहब करते हैं, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशनल हेड है, हेड ऑफ द स्टेट है, है ना, हेड ऑफ द स्टेट. एक चीज़ ध्यान रखें, हेड ऑफ द स्टेट जो होते हैं वो प्रेसिडेंट होते हैं और हेड ऑफ द गवर्नमेंट जो होते हैं ये पीएम साहब होते हैं। तभी प्रेसिडेंट साहब को नाम मात्र का मुखिया बोला जाता है और पीएम साहब को वास्तविक मुखिया बोला जाता है। सैन्य शक्ति में हम लोग सुप्रीम कमांडर पढ़ते हैं। चलिए जल्दी से बताइए आर्टिकल 53 सब क्लॉज 1 बताइए। संघ की सभी कार्यकारी शक्तियाँ राष्ट्रपति में निहित हैं। ये 53 सब क्लॉज 1 में लिखा है। और आर्टिकल 53 सब क्लॉज 2 में क्या लिखा है? इसमें लिखा है कि जो तीनों आर्म फोर्सेस हैं इनके जो सुप्रीम कमांडर हैं वो प्रेसिडेंट हैं। तो ये दो आर्टिकल याद रखा करें, 53 1 और 53 2। इमरजेंसी से संबंधित यहाँ पे पावर्स हैं। राष्ट्रीय आपातकाल तीन सौ बावन, राष्ट्रपति शासन प्रेसिडेंट रूल तीन सौ छप्पन में भी इनका उल्लेख है और तीन सौ पैंसठ में। ठीक है, तीन सौ छप्पन है, उसी का उल्टा कर दीजिए तो तीन सौ पैंसठ हो गया। तो ये दो आर्टिकल राष्ट्रपति शासन से संबंधित है। फाइनेंशियल इमरजेंसी अभी तक तो लगी नहीं। आर्टिकल कौन सा है? आर्टिकल 360। ठीक, अब इनको जब हम लोग आपातकालीन वाला टॉपिक पढ़ेंगे तब डिटेल से पढ़ेंगे। क्लियर है? चलिए लास्ट पावर देखिए, वीटो पावर। वीटो का क्या मतलब होता है? देखिए आप लोग जानते हैं जब संसद से बिल पास हो जाता है तो ये कहाँ पे जाता है? ये सहमति के लिए जाता है, प्रेसिडेंट की सहमति के लिए जाता है प्रेसिडेंट के पास। अब इस बिल को प्रेसिडेंट साहब कुछ भी कर सकते हैं, उस बिल को रिजेक्ट भी कर सकते हैं, रिटर्न कर सकते हैं या फिर विदहोल्ड कर सकते हैं। विदहोल्ड यानी कुछ भी नहीं बोल रहे हैं, चुप्पा बैठे हैं, ना तो वो रिजेक्ट कर रहे हैं बिल को, ना ही रिटर्न कर रहे हैं। तो इस तरह का जो काम होता है बिल पर, ये वीटो पावर होता है। ठीक है, तो जब बिल पर सहमति नहीं बन पाएगी तो फिर ये बिल एक्ट बन ही नहीं पाएगा, है ना। तो एक तरह से आप ये भी कह सकते हैं कि किसी बिल पर सहमति ना देना वीटो पावर है। समझ में आया? ठीक है, तो ये इतनी चीज़ें शक्तियों से संबंधित थी। चलिए चलते हैं, बहुत बहुत शुक्रिया।